Hello welcome back friends, easy math के यूट्यूब चैनल में पुनः एक बार आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। और फ्रेंड्स, आज की जो सबसे बड़ी न्यूज़ है उसके बारे में बात करने वाले हैं कि अभी जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है, जो शिक्षक भर्ती प्रक्रिया चल रही है, शिक्षक भर्ती वर्ग एक, दो, तीन और प्रयोगशाला, जिसका सारे एग्जाम हो चुके हैं, कुछ का रिजल्ट आना भी बाकी है। ओके, अभी कुछ का काउंसलिंग वर्ग एक का काउंसलिंग अभी होने वाला है, ठीक है। और तो अभी आज के जो, चलिए एक बार मैं आपको बधाई देता हूँ, आज है हमारा राज्य स्थापना दिवस छत्तीसगढ़ का, तो इस अवसर पर मैं आपको सबको शुभकामनाएं देता हूँ। और जैसे कि अभी न्यूज़ में आ रहा है कि भूपेश बघेल ने, भूपेश सरकार ने आज बेरोजगारों के लिए एक बड़ा निर्णय लिया है कि अभी जो वर्तमान में जो शिक्षक भर्ती प्रक्रिया चल रही है उसके अलावा, मतलब उसके अलावा और भी शिक्षक भर्ती होगा जिसमें स्थानीय लोगों को ज़्यादा मौका मिलेगा या उन्हीं को मौका मिलेगा, ऐसा बताया जा रहा है। तो चलिए पूरी मामला के हम लोग एक एक करके जानकारी लेते हैं। पहले मैं आपको पढ़ के बताता हूँ क्या है। राज्योत्सव के अवसर पर भूपेश ने आज बेरोजगारों के लिए बड़ा, बड़ा निर्णय लिया है। सरकार कुछ जिलों में शिक्षक, कुछ जिलों में देखिए, या कुछ जिलों की बात हो ना, कुछ जिलों में शिक्षकों की भर्ती करने जा रही है। कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने बताया कि ये भर्तियां व्यापमं द्वारा की जा रही 15,000 भर्तियों के अतिरिक्त होंगे। मतलब समझ रहे हैं, ये अभी जो 15,000 भर्ती प्रक्रिया चल रही है इसके अलावा और भी भर्ती होगा जो कि कुछ जिलों में होगा, सारे जिले में नहीं होंगे। सरकार ये भर्ती बस्तर विकास प्राधिकरण, सरगुजा विकास प्राधिकरण और मध्य क्षेत्र विकास प्राधिकरण के कनिष्क चयन बोर्ड के माध्यम से करेगा। जिलों के स्थानीय लोगों को शिक्षक बनने का अवसर मिलेगा। मतलब समझ रहे हैं, जो सरगुजा और बस्तर संभाग के जो जिले होंगे उसमें अलग से भी अभी जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है उसके अलावा और भी भर्ती आएगी जिसमें उन्हीं वहीं जिले के स्थानीय निवासियों को प्राथमिकता मिलेगा, मतलब स्थानीय भर्ती होगा। ओके, गौरतलब है कि अभी जो चल रहा है फिर वही बात है ना। और हम कुछ और चीज़ के बारे में जानकारी कर लेते हैं। ये जो अभी आरक्षण को लेकर भी ये बताया जा रहा है कि अब जिले के में जितनी जनसंख्या होगी उसी के अकॉर्डिंग आरक्षण को दिया जाएगा, है ना। ओबीसी और जो ईवीएस, जो सॉरी सॉरी ईडब्ल्यूएस जो जनरल वालों को 10% आरक्षण अभी वर्तमान में व्यवस्था की गई उसके हिसाब से जानकारी पढ़ लेते हैं। कृषि मंत्री रविंद्र चौबे, चौबे ने मंत्रिमंडल की बैठक के बाद बताया कि जिला स्तर की नियुक्तियों में नई आरक्षण व्यवस्था लागू होने से आदिवासी अंचल के कई जिलों में आरक्षण 100% से ज़्यादा हो रहा था। उन्होंने कहा कि जिले बीजापुर, दंतेवाड़ा, सुकमा, नारायणपुर, कोंडागांव हैं। लिहाजा इन जिलों में आरक्षण की व्यवस्था में परिवर्तन करते हुए मंत्रिमंडल ने यह तय किया है कि यहाँ पिछड़ा वर्ग और सामान्य गरीब के लिए आरक्षण की व्यवस्था उस जिले में इनकी आबादी के हिसाब से तय किया जाएगा। हालांकि यह भी न्यूज़ आ रहा है कि जो वहाँ एसटी और एससी रहेंगे, ठीक है फ्रेंड्स, एसटी और एससी रहेंगे वो एज यूजुअल रहेगा जैसे आरक्षण लागू है, ठीक है। लेकिन जहाँ पिछड़ा वर्ग और सामान्य गरीब के लिए वहाँ की जनसंख्या को बेस बनाया जा रहा है, इनकी आबादी को बनाया जा रहा है, उसी हिसाब से वहाँ का आरक्षण तय होगा। तो ये फ्रेंड्स शिक्षक भर्ती के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। और ये तो और जान ही रहे हैं कि अभी भूपेश सरकार ने बहुत ही मतलब कई फैसले लगातार ले रहे हैं। जैसे कि अभी आप पंच सरपंच के चुनाव को लेकर जो सरपंच बनेगा वो सिर्फ पंच चुनेंगे, वहीं से चुन के बनेंगे, वही लोग उसका चुनाव करेंगे, ये आपने सुना होगा। इसके अलावा कई अभी धड़ल्ले से अभी कई राजपत्र घोषित किए जा रहे हैं, नए नए फैसले लिए जा रहे हैं, ठीक है, ओके फ्रेंड्स। तो ये एक बड़ा फैसला है आज का और यही जानकारी मैं आपको पहुंचाना चाहता था। हालांकि मैं तो तभी यकीन करूंगा फ्रेंड्स जब तक कि इसका राजपत्र, जब तक कि इसका विज्ञापन ना आ जाए, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि बातें तो कई तरह की होती रहती हैं, लेकिन जो जब एडवर्टाइजमेंट आएगा तभी मेरे को इस मामले में थोड़ा संतुष्टि मिलेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपनी स्टडी जारी रखें। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।